दोस्तों, थोड़ी शांति, सुंदर नज़ारे, थोड़ा रोमांच और थोड़ा मनोरंजन के साथ छुट्टियां बिताने के लिए मिल जाए फिर क्या कहने हैं। अप्रैल से जून तक पर्यटन के लिए सबसे अच्छा समय होता है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं बिहार की ऐसी जगह के बारे में जो किसी जन्नत से कम नहीं है, जिसे बिहार का कश्मीर भी कहा जाता है। बिहार की पटना राजधानी से 133 किलोमीटर दूर पर ककोलत जलप्रपात है, जिसे यहाँ के लोग बिहार का कश्मीर बोलते हैं। इसकी तुलना अमेरिका के नियाग्रा जलप्रपात से भी की जाती है। इसे नियाग्रा ऑफ बिहार भी कहा जाता है। यह नवादा जिले के पहाड़ियों से घिरा हुआ है। गर्मी शुरू होते ही यहाँ पर पर्यटकों का तांता लग जाता है। यहाँ करीब 150 मीटर की ऊंचाई से पानी गिरता है, जिस कारण इस जगह की खूबसूरती में चार चांद लग जाते हैं। ककोलत को लेकर एक धार्मिक मान्यता है कि महाभारत काल में ककोलत के पास एक ऋषि के श्राप की वजह से राजा निग्र गिरगिट के रूप में वास करते थे। अज्ञातवास के दौरान पांडवों के आने से वे श्राप से मुक्त हुए थे। ककोलत जलप्रपात पहुंचने के एक किलोमीटर पहले से ही ठंडी हवाएं आपका स्वागत करने लगती है। करीब 150 मीटर की ऊंचाई से गिरने वाला पानी कई पहाड़ियों से गुजरते हुए यहाँ गिरता है। पानी के स्रोत के बारे में कई बार जानकारी लेने की कोशिश की गई, लेकिन इसका पता नहीं चल सका। कहा जाता है ककोलत जलप्रपात पहले नक्सल प्रभावित इलाकों में आता था। यहाँ आने से पहले लोगों को सोचना पड़ता था। जैसे जैसे समय बदल रहा है वैसे ही व्यवस्था बदलती जा रही है। गर्मी शुरू होते ही यहाँ पर पर्यटक आना शुरू हो जाते हैं। इसी ककोलत के जल से लोग भोजन भी बनाते हैं। कहते हैं ककोलत के पानी से खाना बहुत जल्दी पकता है, साथ ही भोजन को बेहद ही स्वादिष्ट बनाता है। ककोलत में शाम होते ही वहां से लोग निकलने लगते हैं, क्योंकि वहां पर रुकने के लिए अभी तक कोई भी व्यवस्था नहीं की गई है। यहाँ पर बाढ़ और भूस्खलन बर्बाद हो चुकी है। उन्नीस सौ चौरानवे से उन्नीस सौ पंचानवे में जलप्रपात तक पहुंचने के लिए चार फीट चौड़ी सीढ़ी, स्नान आदि की व्यवस्था की गई थी। इस राशि से पर्यटकों के लिए कुंड का निर्माण किया गया, लेकिन ककोलत में आई बाढ़ और भूस्खलन के कारण सब बेकार हो गया। फिलहाल ककोलत में बैरिकेडिंग और महिलाओं के कपड़े बदलने के लिए चेंजिंग रूम भी नहीं है। जर्जर भवन में महिलाएं कपड़े बदलती हैं। पुराना गेस्ट हाउस अब खंडहर में तब्दील हो गया है। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिए। और क्या आप यहाँ जा चुके हैं? अगर हाँ तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं।